नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हरी moong lauki ki sabji। सच बता रही हूँ, ये इतनी Tasty लगती है ना, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर रोटी पराठे राइस के साथ भी ले सकते हैं। लौकी देखिए घर में वैसे भी बच्चे हो या बड़े खाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप इस तरह से बना सकते हैं moong के साथ, जो बहुत ही Tasty लगती है। तो यहाँ पर 200 ग्राम moong को मैंने 2 से 3 घंटे भिगो के रख दिया था और ये 250 ग्राम लौकी को छीलकर टुकड़ों में काट कर पानी में ही रखा है। पानी में नहीं रखेंगे तो वो काली पड़ सकती है। उसके बाद गैस को ऑन करके कुकर रख दिया, 2 चम्मच तेल डाल दिया। जैसे गर्म हो गया, एक चौथाई चम्मच जीरा, 2 बारीक कटे हुए प्याज, 2 से 3 बारीक कटे हरी मिर्ची और इसी के साथ ना आधी चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट और इन सभी चीज़ों को भूनना है 2 से 3 मिनट के लिए। ध्यान इस बात का रखना है कि प्याज को ज़्यादा लाल होने तक ना भूनें, नहीं तो वो ना जला हुआ प्याज का स्वाद आता है, वो अच्छा नहीं लगता है कभी-कभी। तो बस हल्का सा गुलाबी हो जाए ना तो इसके अंदर 2 से 3 टमाटर कटे हुए डालें, 1 मिनट तक इसे भून ले। फिर आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और नमक। नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जितना मैंने डाला उतना ही डालें। 1 से 2 मिनट तक मसालों को अच्छे से पकाएं। उसके बाद ये भिगोए हुए moong और ये कटी हुई लौकी के टुकड़े डाल देना है और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है 1 ग्लास भरकर पानी। 1 से 2 ग्लास जितना पानी डालना है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। उसके बाद कुकर का ढक्कन देते हुए इसे 3 विसल यानी कि 3 सीटी आने तक पकाना है। जैसे ही पक जाए गैस को बंद कर ले, पूरा प्रेशर निकलने दे। उसके बाद ये तैयार है हरी moong lauki ki sabji। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, स्किप कर लीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और तैयार है ये बढ़िया सी हरी moong lauki ki sabji। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही Healthy और Tasty है, या फिर रोटी पराठे राइस के साथ भी ले सकते हैं। बहुत अच्छी भी लगती है, ट्राई कीजिए। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.